हेलो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हम लर्न करेंगे कैरेक्टर स्केच ऑफ एंटोनियो। बहुत सारे स्टूडेंट्स के बार बार कमेंट्स आ रहे थे कि मैम एंटोनियो के कैरेक्टर स्केच पे भी वीडियो बनाएं, उनका वेट ख़त्म हुआ। वीडियो हेल्पफुल लगती है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, वीडियोज़ को अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और उनको लाइक भी करें। फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर फर्स्ट सेमेस्टर से लेकर छठे सेमेस्टर तक ग्रेजुएशन का इंग्लिश का सारा सिलेबस इस चैनल पे अवेलेबल है। सभी वीडियोस बहुत मेहनत करके बनाई हैं वो, और वो रियली बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है आप सभी के लिए, उनको ज़रूर देखना। ये बात बार बार इसलिए बताई जाती है वीडियो के स्टार्टिंग में क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स कमेंट्स करके पूछते हैं कि मैम वो नहीं, वो लेसन पढ़ा दो, वो टॉपिक करवा दो, जबकि करवा रखी हैं सारी चीज़ें। तो आप उनको सर्च करो, प्लेलिस्ट बना रखी हैं उनमें सर्च करो, फिर भी ना मिले तो फिर कमेंट करो, उसके बाद आपको लिंक भेज दिया जाएगा। अब पढ़ते हैं character sketch of Antonio. The Merchant of Venice is a beautiful play written by William Shakespeare. Antonio is a title character of the play. आप सभी को पता है कि इसका जो टाइटल है वो क्या है, the merchant of Venice, और वो किसके ऊपर रखा गया है, एंटोनियो के ऊपर। तो ये लाइन उसी से मिलती है। He is a middle aged man, वो एक मिडल एज्ड मैन है, यानी या ना तो यंग है ना ज़्यादा ओल्ड है। And a merchant by trade, और व्यवसाय से क्या है, एक मर्चेंट है। ही is an influential, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली, पावरफुल, ताकतवर भी है, एंड वेल्दी, और बहुत ज़्यादा वेल्थ भी है उसके पास, धन संपत्ति भी है, प्रॉपर्टी भी है। Noble man of Venice, Venice का एक बहुत ही सज्जन पुरुष है वो। वेनिस एक जगह का नाम है, जैसा कि इसमें आया है, इटली में पड़ती है ये। Antonio is a kind hearted man who lends money to needy people without charging any interest from them. Antonio एक है जो है वो बहुत ही, उसका जो दिल है वो किससे भरा हुआ है, दया से। काइंड होता है दया, दया, हार्टेड हृदय दिल, जो उधार देता है लोगों को पैसे, नीडी का मतलब ज़रूरतमंद लोगों को पैसे उधार देता है, विदाउट चार्जिंग, और कोई भी चार्ज नहीं करता, एनी इंटरेस्ट फ्रॉम देम, और उनसे कोई भी इंटरेस्ट, कोई भी ब्याज, कोई भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं करता। सो ही is loved, तो इसी वजह से, इसीलिए he is loved and revered. Revered का मतलब होता है रिस्पेक्टेड, सम्मान किया जाना। इसी वजह से उसकी बहुत ज़्यादा, उसको बहुत ज़्यादा प्यार किया जाता है, उसकी बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट की जाती है by all the Christians who know him, उन क्रिश्चियंस के द्वारा जो उसको जानते हैं। सभी के द्वारा क्यों नहीं, सिर्फ क्रिश्चियन ही क्यों करते हैं ऐसा, क्योंकि वो क्रिश्चियंस को ही लोन देता है। आगे एक बात आएगी, क्योंकि उस टाइम पे दो कम्युनिटी थी, क्रिश्चियन भी और जू भी। तो आगे जू के साथ ऐसा क्या था, क्योंकि एंटोनियो उनको डिसलाइक करता था, बिल्कुल पसंद नहीं करता था। और उस कम्युनिटी में कौन पढ़ता है, शाइलोक। शाइलोक की अलग है, एंटोनियो की अलग है।
Bassanio calls him the kindest man. जो बसेनियो उसका फ्रेंड है वो उसको कहता है कि सबसे दयालु व्यक्ति है ये। सेलेनियो, सेलेनियो भी एंटोनियो का फ्रेंड है और वो कहता है कि गुड एंटोनियो। उसकी इतनी इतनी सारी अच्छी क्वालिटीज़ को देख के क्या कहता है कि good Antonio. He is called the royal merchant by the duke. और जो ड्यूक होता है वेनिस का, वो उसको कहता है कि रॉयल मर्चेंट है ये तो। बट शाइलॉक डिसलाइक्स हिम, लेकिन जो शाइलॉक है वो उसको डिसलाइक करता है, पसंद नहीं करता। इट इज़ ओनली बिकॉज, और केवल इस वजह से he gives loans to the needy without interest, क्योंकि जितने भी ज़रूरतमंद होते हैं वो उनको लोन दे देता है बिना इंटरेस्ट के, बिना ब्याज के। और बिना ब्याज के अगर वो लोन देता है तो इससे शाइलॉक का जो बिजनेस है हाई इंटरेस्ट रेट पर पैसे देने का, उसमें क्या नुकसान हो जाता है। शॉर्ट क्वेश्चंस में एक करवा भी रखा, वो एक दो लाइन आप और भी ऐड कर सकते हो इसमें अगर आप इसको बढ़ाना चाहते हैं, लेंथ इंक्रीज करना चाहते हैं। He is a true friend, वो एक सच्चा दोस्त है, ट्रू फ्रेंड है। He is ready to do anything for his friend Bassanio, वो हर वो चीज़ करने के लिए तैयार है अपने फ्रेंड बसेनियो के लिए। The bond he signs is fatal, और जो बॉन्ड उसने साइन किया था वो बहुत ज़्यादा घातक था। फैटल मतलब जो बिल्कुल मौत के बराबर हो। इन द ट्रायल सीन, और जब ट्रायल सीन होता है, he is ready to face Shylock. ये ट्रायल सीन का टी बड़ा करना एक फेमस सीन है ये, और एस का सीन का एस बड़ा। ट्रायल सीन में वो बिल्कुल तैयार था शाइलॉक को फेस करने के लिए, शाइलॉक का सामना करने के लिए। He is ready with chest bare, वो बिल्कुल बिल्कुल तैयार था, उसने अपनी चेस्ट को बेयर कर रखा था। बेयर का मतलब होता है यहाँ पे है विदाउट क्लोथ्स, यानी अपनी चेस्ट को के ऊपर से शर्ट वगैरह जो भी थी वो अलग कर दी थी कि बिल्कुल रेडी है। And Shylock is ready to cut his flesh with knife, और शाइलॉक बिल्कुल तैयार है फ्लैश को काटने के लिए, मांस को काटने के लिए नाइफ से, चाकू से। सो, इसलिए ही यानी कि Antonio is an unmatched example of true friendship. तो ऐसा एग्जाम्पल है जिसका कोई भी मैच नहीं है सच्ची दोस्ती का। He is a man of passive and melancholic nature, लेकिन वो एक ऐसा व्यक्ति भी है जिसकी नेचर, जिसका स्वभाव क्या है, पैसिव, निष्क्रिय यानी जल्दी से एक्शन नहीं लेता, और मेलेंकलिक होती है फुल ऑफ सैडनेस, ऐसा नेचर जो उदास, उदासी से भरा हुआ हो। When he is first introduce to us, जब उसको हमें पहली बार इंट्रोड्यूस किया जाता है प्ले में, जब हम उनसे पहली बार परिचित होते हैं, he is in melancholic mood, तब उसका जो मूड था वो किससे कैसा था, फुल ऑफ सैडनेस, उदासी से भरा हुआ। When he is asked, और जब उससे पूछा जाता है दैट कि he is sad because his all ships are at sea facing danger from storms, कि वह उदास इसलिए क्योंकि उसकी सारी जहाज समुद्र में है और सामना कर रही है वो डेंजर का, खतरे का, क्योंकि समुद्र में तूफान आया हुआ था। स्टॉर्म्स क्या होता है? तूफान। देन ही टेल्स दैट, फिर वो बताता है his melancholy is something natural to him, कि उसकी जो उदासी है वो प्राकृतिक रूप से ही उसकी है, यानी कि उसका स्वभाव ही ऐसा है। He is not an active character as Shylock, वो शाइलॉक की तरह एक एक्टिव कैरेक्टर नहीं है जो तुरंत एक्शन ले, ज़्यादा दिमाग चलाए हर चीज़ में, ज़्यादा शार्प हो, ज़्यादा क्लेवर हो। It is his passive nature that invites uncalled problems, ये उसकी एक्शन ना लेने का ही स्वभाव है कि वो आमंत्रित करता है बिना बुलाई समस्याओं को। अनकॉल्ड होता है बिना बुलाई प्रॉब्लम्स, परेशानियाँ। In the trial scene, trial scene में भी he seems to be mentally prepared to meet his death without thinking a minute. और ट्रायल सीन में भी वो बिल्कुल ऐसे दिखता है कि वो मेंटली प्रिपेयर हो चुका है, तैयार हो चुका है अपनी डेथ के लिए, और एक सेकंड भी, एक मिनट भी उस बात पर नहीं सोचता। बस तुरंत एक्शन, खुद से कुछ नहीं सोचना, कोई ज़्यादा एक्शन नहीं लेना, जो चीज़ हो रही है वो हो रही है। दस इस प्रकार से Antonio is an interesting character having many good qualities. Antonio एक बहुत ही इंटरेस्टिंग कैरेक्टर है जिसमें बहुत अच्छी क्वालिटीज़ हैं, अच्छे अच्छे गुण हैं, लाइक जैसे कि सिंसेरिटी, ईमानदारी है, जेनेरोसिटी, उदार है, एंड फेथफुलनेस, और वफादार भी है। But at the same time, लेकिन उसी समय he has some bad qualities too, उसके अंदर कुछ अवगुण भी हैं, बैड क्वालिटीज़ भी हैं। He ill treats, ill treats Shylock and disrespect his community. वो शाइलॉक के साथ बुरा व्यवहार करता है और अपमान करता है उसकी कम्युनिटी का, जो कम्युनिटी थी जो शाइलॉक की उसका। ही पब्लिकली अब्यूजेज हिम, और वो शाइलॉक को सभी के सामने अब्यूज़ करता है, गालियाँ देता है। So the overall idea about Antonio is that he plays a significant role in the play. तो इस प्रकार से जो अगर यूँ कहें कि एक ओवरऑल आइडिया देखें, पूरा देखें, पूरा कैरेक्टर देखें, तो Antonio का कैरेक्टर इस प्ले में बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट है। सिग्निफिकेंट की स्पेलिंग याद ना रहे तो इम्पोर्टेंट आप लिख सकते हो इसकी जगह पे रिप्लेस करके, सिग्निफिकेंट है या इम्पोर्टेंट है। तो ये था character sketch of Antonio. Channel को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, वीडियोज़ को लाइक भी करें। ये सारी वीडियोज़ आपके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली हैं, मार्क्स दिलाने में भी और प्ले को समझने में भी। और बाकी वीडियोज़ भी आ चुकी हैं, उनको भी ज़रूर देखें। ये प्ले ख़त्म हो गया है, सारे लॉन्ग क्वेश्चंस हो चुके हैं और शॉर्ट भी।